नवस्कार साथियों तो चलिए हम लोगों ने पिछले लेक्चर में बात कर चुके के मानावदिकार संरक्षर नदिनियम 1993 अब उसी से सम्मंदित हम कुश्चन्स और उनके आंसर देख लेते हैं जो सबसे मैंत्पूर है यह कहे लीजिए कि उस जो भी पढ़ा है पिछले लेक स सम्म должна ference तै याद रहे अधिए पहला कुश्चेन हो म्हाँ कि राष्टी मानावदिकार दिवस कब मनाया जाता है इंगे राष्टी ये मानावदिकार दिवस आयद रखना आपको दस दिसंबर दस्दिसंबर को क्या मनाया जाता है राष्टिये मानवधिकार दिवस याद रखना है ठीक दूसरा कुश्चन है मारा मानवधिकार सनरक्षन अधिनियम उननिस सो तेरान में की अधिनियम का क्या उद्देश है याद रखिए मानवधिकार सनरक्षन अधिनियम उननिस सो तेरान में की अधिनियम का क्या उद्दे मानावधिकारों से संबंदे थी या उसके अनुसंगित मामलों के लिए उबंद करना राष्टी है मानावधिकार आयो राज मानावधिकार आयो एवन मानावधिकार नियालाय का गठन करना ये सभी उसके उद्दे से तीसरा कुष्चिन है हमारा मानौधिकार सरक्षण अधिनियम 1993 को कितने अध्यायों और धाराओं में बाटा गया है तो आपको याद रखना है मानौधिकार सरक्षण अधिनियम 1993 को कितने अध्यायों और कितनी धाराओं में बाटा गया है इसमें कितने अध्या है और कितनी धारा है ठीक है तो आपको याद रखना है आठ अध्या है और इसमें 43 धारा है माना अधिकार सरक्षा अधिनियम 1993 में कितनी धारा है और कितने अध्या है तो आठ अध्या है एट और 43 यानि कि 43 धारा है ठीए? अब है हमारा चौत्रा कुष्चन, अंगला कुष्चन है चौत्रा. मानावधिकार सरक्षदिनियम 1993 की संदर में कौन सा केथन सत है। इसका विस्तार संपूल भारत में है। याद रखे इसका विस्तार राज की सहमती पर निर्वे कर एगा। इसका विस्तार जम्मू कस्मीर में नहीं है इसका विस्तार पिदेशों में भी नहीं भी होगा तो याद रखना अगर 2019 से पहले देखते तो भी ओप्सन सही था लेकिन 2019 में जो जम्मू कस्मीर में से 370 हट गई तो अब इसका विस्तार संपूर भारत में है इसका विस्तार सं तो आप वह सभी प्रावधान लागू होंगे जम्मू कस्मूर में निमने मैं से कौन कथन सत्थ है तो याद रखिए उन्नीस 2019 के पहले का एक कुश्चन सही होगा इसमें दा यह अदिनियम जम्मू कस्मी राज पर उसी सीमा तक लागू होगा जहां उसका संबंद उसराज में फ्योज समिधार की साथवी अनसूची एक सूची एक में और सूची तीन में वैड़ित किनी फिर्विष्टियों से संबंद मामलों में लेकिन अब यहां से विशेश अदिकार हट गया तो पूर्ण रूप से जम्मू कस्मी में लागू होगा चटवा है अंगला कुश्चन कौन सा है ना चटवा माना अधिकार संरक्षद अधिनियम 1993 को राष्टपती की अनुवती मिली कव 8 जन्मरी 1994 को तो फिर इस अधिनियम को 28 सेप्टमबर 1993 से फिरुभाव में आया फिरुभाव में आया हुआ है क्यों सम्झा गया तो याद रखिए दो बाते हैं आप लोगों को मिल गई यह फिरुभावी कव हुआ यह लागु कव हुआ था 28 सेप्टमबर 1993 को एक अधिया देश के द्वारा और राष्टपती की अनुवती के मिली 8 जन्मरी 1994 को ठीक है क्योंकि 28 सेप्टमबर को अंतराष्टी यह मानो देश को अस मनाया जाता है गलत है क्योंकि इस दिन अंतराष्टी अभी समय द्वारा नियत किया गया था यह भी गलत है आंगे देखते हम लोग क्योंकि इस दिन राष्टत्वत्पती द्वारा अध्या देश किरमांक 30 सन 1993 में प्विक्ख्यादित किया गया क्योंकि इस दिन मानो दिकार के संब्न्द में से राष्टी यह तर पर आंदोरन किया गया नहीं यह गलत है ठीक? तो यही सही है साथ फिर है सात्वा कुश्चन माना अधिकार सरक्चन अधिनियम की कौन सी धारा में माना अधिकारों को फरिभासित किया गया है सात्वा कुश्चन है माना अधिकार सरक्चन अधिनियम की कौन सी धारा में माना अधिकारों को फरिभासित किया गया है तो आप लोगों ने पिछली लेक्चर अगर देखाया तो आपको पता हुगा धारा बी ओप्सन से इन समें धारा दो घा में ठीक है? मानावधिकारों को फरिभासेत किया गया फिर आठवा कुश्चन है मानावधिकार सनर्चन दिनियम 1993 की धारा दो एक घा में दी गई फरिभासा की अनुसार मानावधिकारों में समलित है आठवा कुश्चन है इसमें जीवन, सुतंद, समता और गरिमा का अधिकार ठीक है? जीवन, सुतंद, समता और गरिमा का अधिकार साभ़ संसी है अगर आपने वेचला लेक्चर इसका देखा हुआ है माना अधिकार सनरक्चन अधिनियम का तो लगबग आप सभी कुश्चन सॉल्व कर ले सकते हैं नौबा कुश्चन नौबा कुश्चन है माना ओधिकार सनरक्षन अधिनियम में राष्टिये फिसंबिदा से क्या विफ्या है तो इसमें क्या है सिबिल एबं राजनेतिक अधिकारों पर अंतराष्टिये फिसंबिदा ये भी सही है 16 दिसंबर 1966 को सयुक्त राष्ट की साधारन सभा द्वारा अंगीकित आर्थिक सामाजिक इबं सांस्कित अधिकारों पर अंतराष्टी पिसंदा ये भी सही है 16 दिसंदे ये सरकार द्वारा अधिसी उचना द्वारा वी निर्दिष्ट कोई पिसंबिदा इबं अभी समय है जिसे सायुक्त राष्ट की साधारन समाद्वारा अंगीकित की आ गया हो ये भी सही है तो इसमें दाउप्शन सही है उप्यों सभी फिर दसबा है हमारा कुश्चन मानवदिकार सनरक्षन अधिनियम में महलाओं के लिए राष्टिय आयोग से क्या अभी वे थे तो दसबा है इसमें मानवदिकार सनरक्षन अधिनियम की धारा तीन में गठेत आयो गलत है मानवधिकार सनरक्षण अधियम की धारा 21 में गठत आयो यह भी गलत है मानवधिकार महलाओं के लिए राष्टी आयो अधियम 1990 की धारा 3 के अधियम गठत है यह सही है साव अपसन सही है इसमें फिर 11 कुष्टेन है मानवाधिकार सनर्चर अदिनियम 1993 की वारे में कौन सा कतन सत्त है ठीक है तो इसमें हम लोग देखते हैं राश्टिय बानवाधिकार आयूग में कुल पांस निक्त सदस होते हैं ये सही है राष्टी ए मानावधिकार आयोज का मुख्खाल recuperate में मुंबई में है ये गलत है क्योंकि दिल्ली में है राष्टी एमानावधिकार आयोग के सदस्तों की निकति इस्थ्थम्न पनेयलय की मुख्णियी आइदिस करते है ये भी गलत है राष्ठपती करता है एक समिती के एक अध्यक्ष और एक सुप्रेम कोट का नियादिस एक हाई कोट का और दो सदस होते हैं जो मानवधिकारों के विस्थे में ग्याता हूँ अब बात करते हैं बारवा क्वेश्चन है राष्टी ये मानवधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन होता है तो याद रखिए जो पिदान मंत्री ये नहीं होता है राष्ट पती भी नहीं होता है जो उच्छे तम नियालय का मुख नियादिस रहा हो ये ही होगा जो किसी उच्छ नियालय का मुख नियादिस रहा हो ये नहीं याद रखिए इसमें क्या है C option जो उच्छ नियालाय का मुख नियादीस रहा हो यही सही है मतलब सा option सही है दा भी गलत है तो याद रखना है तेरा इवा कुश्चन है तेरा इवा कुश्चन क्या है माना अधिकार आयोग के फिता मद्यक्ष कौन थे तो याद रखीए माना अधिकार आयोग के फिता मद्यक्ष कौन थे तेरा इवा कुश्चन है इसमें नियाय मूथी रंगनाथ मिस्बा रंगनाथ मिस्बा फिर आपको याद रखना है 14 इवा कुश्चन राष्टियमान अधिकार्ट आयोब का सेके ट्रिट्री जरनल है तो इसमें एक नियाय का दिकारी उसे आयोग के सितस की रूम मानता है वह आयोग द्वारा वी न्यूमेड बनाने के कार में बग जबकी है एक तीनों गलत यहिं इन मैंसे कोई अप्छन नहीं है ठीए पंद्रवा राष्टी यह माना दिका ईसे कारेOM का निर्फन करेगा जो उस आयुग का अध्यक्ष द्वारा हुआ त्याजिक आ्यां तो इसमें क्या है में यह ने प्योक्त आ और बाप दोनों सक्ति हैं मतलब न्याय कित और धारा 40 खाग यदिन 29 बनाने की सकती तरह हमारा सोलवा कुश्चन सोलवा कुश्चन है राष्टी माना अधिकार आयोग का मुख कार्याले कहा है तो आपको रखना है याद सोलव दिल्ली में ठीए राष्टी मानावधिकार आयों के अध्यक्च सदर्सों की निवक्ति किसके अस्ताक्चर येवां मुद्रा से अधीफरत द्वारा होती है तो याद रखना है आपको सब्तरे का राष्टपती राष्टपती द्वारा अठारा वार निमलेकित में से कौन समिती में सामिल नहीं होता जो राष्टी है मानावधिकार आयों के अध्यक्च तथा सदर्स्यों की निवक्ति है तू संसती करता है तो याद रखना है आपको अठारा वारा कुश्चन इसमें उपराष्टपती नहीं होता है फिधान मंत्री होता है लोकसभा द्यक्च होता है संग का ग्रह मंत्री होता है ठीक है लोकसभा में विपक्च का नेता होता है और राजसभा का उपसभा पती होता है और राजसभा का विपक्च का नेता होता है प्रश्टिये चैसे दस होते हैं अब बात करते हैं 19 वा कुष्चन कौनसा 19 वा कुष्चन निम्न में से उस समिती के में सामिल जो राष्टिये मानवधिकार आयों के अध्यक्त जो सदस्नों की निवति करता है संसुति करता है तो याद रखिए इसमें सावसन है राष्ट पतिगो फिर 20 वा कुष्चन है राष्टिये मानवधिकार आयों का अध्यक्त या अन्न सदस्न अपना त्याग पत किसको संबोधित करते देते हैं तो याद रखिए राष्ट पतिगो 21 वा कुश्चन राष्टी मानव अधिकार आयोग की अध्यक्ष किस आयोग से अधिक होने पर पद पर नहीं बने रहेंगे तो आपको याद रखना है 70 भर्स अंगला कुश्चन 22 मानव अधिकार आयोग मानव अधिकार संजरख्ष अंधिनियम 1993 की दाराओं में मानव अधिकार आयोग की कार और सकतियों उलेके थें तो आपको याद रखना है 13 और 12 तेरें 22 का 6 अधिनियम की धाराओं में किया गया है इन कारियों की संख्या क्या है? क्या याद रखना है? राश्टी अमानो अधिकार रायों के कारियों और सक्तियों का उल्ले अधिनियम की धारा वाराय में किया गया है इन कारियों की संख्या कितनी है? तो आपको रखना है याद? 23 का दा, वपसंद 10 तेईस का दा ठीक है फिर चौवीस बाद दीक लेते हैं कुछ राश्टी अमानों अधिकार आयों कि जास से संबंदे सक्तियों में कौन सी सक्ति समले थे तो याद रखना है आपको चौवीस का साक्षियों को बुलाना था उनकी उपस्ति में प्रवत्ति करना ये भी सही है हल्फ नामों पर साक्षि प्राप्त करना ये भी सही है साक्षियों या दस्ताविदों की परिच्चा के लिए कमिशन जारी करना ये भी सही है उप्योक्त सभी सही है इसमें ठीक है द आयोग अपने जांच पिती विदन की एक पिती अपने सिफारिसों के साथ संबंदित सरकार या प्राधीकार को भीजेगा तब समंदी सरकार या प्राधी कारी साधर तक इतनी आउदी के भीतर उस पिती विदल पर अपनी अभीमत उस पर की गई या की जाने वाली फिस्तावी कारवाई के साथ आयो को अग्रेशित करेगा 25 बाध तो याद रखिए एक माह है बी उप्सन सही है बाध उप्सन सही है 25 26 की बात कर लें तो ससक्त बल कि सदस्वों द्वारा मौना ओधिकारों के ओलगन की सिकायत को निपटाने समय आयोग द्वारा की गई सिफार्सों पर भारत सरकार उन सिफार्सों पर की गई कारवाही की सूचना आयोग के साधर तक कितनी आउदी में देगा तो आपको क्योंकि कई बार हम लोग समझ नहीं पाते हैं राज माना अधिकार यहां राज पूंच रहा है याद ना करा राज माना अधिकार अध्यक्च बनने के लिए आवसेक है कि वह उच्च नियालाय का मुख नियादीस रहा हो याद रखना आउप्सन सही है और अगर राष्टी यह माना अधिकार की पूंच था तो उच्च नियालाय का मुख नियादीस रहा हो तो इसमें आउप्सन सही है फिर अंगलाय हमारा 28 वा कोश्चन 28 कोश्चन है निमलिकित में से कौन कथन असत है असत देखना है एक राजज माना अधिकार आयुग का सचैव हुष कारफालक अधिकारी होता है षय हुआ है राजजheen माना अधिकार मुख कानेले उसके अध्धेश द़ारा निरधारिक किया जाता है यह गलत है राजज़यों समिधान की साथवीन असूची में सूची दो, सूची तीन में उलगे प्रविष्टियों में किसी से सम्मंदित मामलों के बारे में ही मानव अधिकारों के उलगन की जाच करेगा ये भी सही है दो या अधिक राज इसर कारें राज जायो के अध्यक्ष या सदसों की सम्मिती से ऐसे अध्यक्ष या था इस्ति ऐसे सदस को एक ही समय में अन राज जायो के लिए निव्ट कर सकती है एसा अध्यक्ष या सदस से ऐसी निव्टी के लिए सम्मित सम्मती दे दे तो यह भी सही है तो याद रखिए इसमें बाव अप्सन सही गलत है उन्तीसवा उन्तीसवा कुष्टन है राज आयो की अध्यक्ष औ सदस्वा क्यों निक्ति किसके हस्ताक्षर एवा मुद्रा सहित अधी पद्वारा होता है तो आपको याद रखना है राज पाल द्वारा ठीक है अगला तीसवा कुष्टन राज आयो की अध्यक्ष औ सदस्वा की निक्ति की सिफारिस करने वाली सम्ती का अध्यक्ष कोन होता है तो आपको याद रखना हम बाव अप्सन से ही मुख मंत्री ठीक है तो मुख मंत्री अगला है हमारा 31 वा कुष्चिन कौन सा 31 वा कुष्चिन है हमारा अगला 31 वा निमलेखित में से कौन राज जायु के अध्यक्ष और सदसों की नूग्ति की सिफारिश करने वाली समिती का सदस नहीं होता है ठीक तो विधान सबा का अध्यक्ष होता है राज में गिरह मंत्रा अले का प्तरभावरी मंत्री ये भी होता है उच्छ नेयलेका नयाद का मुक्नेयादिस ये नहीं होता है ठीक है विधासभा में विवक्ष का नेता ये भी होता है तो इसमें सावपसन गलत है अंगला है हमारा वत्तीसवा कुष्चिन राज जायोग के सदस्वों की पदावदी समंदी निमलेकत में से कौन सा कतन असत है राज जायोग के अध्यक्ष और सदस्वों की पदावदी की समंद में धारा 24 से सम्में उबंद है ये सही है राज जायोग का सदस उसकी निवक्ति की तारिक से पांच वरस की अउदी के ल पांच वरसों की दूसरी अउधिय के लिए फुनर नेउक्त होने के पात्त नहीं होगा ये गलत है सदस होगा लेकिन अध्यक्ष नहीं होगा अब बात करते हैं लो 33 वा कुष्चन राज जायोक के सदस अध्यक्ष और सदसों का संदेव बेतन बत्ते उसकी सिवा की अन्न सर् किया जाएगा तो याद रखिए 33 वा कुष्चन है राज सरकार द्वारा 34 वारा राज सरकार फितेक मानावधिकार नियालाय के लिए उस नियालाय में मामलों को संचालित करने के फ्रेव जन नाज किसे बिस्ष्ट लोग अभी योजक के रूम में वी निर्दिष्ट करेग तो आपको याद रखना है किसी लोग अभी योजक को किसी ऐसे अधी विक्ता को जो कम से कम साथ परसों के से बिदी बेवसाहिब कर रहा हो तो इसमें साफ उप्शन सही है उप्यक्त यह आओ बाद दोनों सही है ठीक 35 बार 35 बार राष्टिये मानवधिकार आयो राष्टिये आयो कि लेखों का बालसिक बितरन विबरन तेयार करने का प्रपत के इंदी ये सरकार कि किस के पराभश से बेहत है करेगी तो याद रखना है इसमें भारत के नेंतक एवं नहाले का परीक चक्षि अब बात करते है 36 बार राष्टिये आयो के लेखों का बालसिक बिबरन तेयार करने का प्रपत राष्टरकार किसके पराभश से बेहत करेगी तो याद रखना है 36 इसमें भारत के नेंतक एवं महाले का परिक्षक से 37 बार राष्टिये मानव अधिकार आयोग या राज आयोग उस तारीक से जिसके मानव अधिकारों के उल्लगन करने वाला कृत किये जाने का रोप किया गया है कितनी यौदी के बाद किसी मामले में जाज नहीं करेगा तो इसमें याद रखना है आपको एक महीने की यौदी की समाप्ती के बाद एक बरस की सौरी एक बरस की आधि के समाप्ती के बाद के मामलों को ठीक फिर है 38 38 बाद निमलिखत में से किस वारतिय दंज सहिता की धारा 21 के इंतर अर्धांतर लोक सिवक समझा जाएगा तो इसमें उप्यक्त सभी राश्टी यायु की पितिक सदस, राश्टी यायु या राश्जायु के द्वारा इस अधिनियम के अधिन कित्तेों का प्योग करने के लिए नियुक्त पितिक अधिकारी कौनसी धारा पूरवरती फ्रवाव से नियम बनाने की सकति पिदान करती है? तो इसमें धारा चालीस का ठीक वावसन सये घीस Черन द्वारा चालीस का की अधिनियम बनाने की सकति निमलिक्त मैं से किसे प्रावत थे? चालीस का है राश्टी मानवधिकार आयुक्il पिर एक तालीस वा लास्ट कुश्ट राष्टिये माना अधिकार आयों को वी ने में बनाने के लिए किसका पूर्ड अनुमूदन प्रप्त करना होगा तो याद रखिए इसमें केंदिया सरकार का ठीक है तो यह थे चालीस कुश्ट एक तालीस कुश्ट टॉप इन्हीं में स झालीस